हाँ जी, किवें हो सारे, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं pasla Vlogs. और अभी टेक चैनल के सेटअप में बैठा हुआ हूँ और आज की वीडियो थोड़ी सी खास है। और इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूँ बियर्डो का जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, विस्की स्मोक नाम है इस परफ्यूम का, और इसका रिव्यू मैंने सोचा कर दूँ। और इसमें जो है वो एक चीज़ की वजह से मैंने ये ख़रीदा हुआ है, इसमें है टबैको का नोट। और टबैको का नोट जो है वो मैं बजट में बहुत टाइम से ढूंढ रहा था और बहुत टाइम से <laughs> लेकिन मैंने ख़रीदा इसलिए नहीं क्योंकि ये सर्दियों वाला परफ्यूम होता है जो जहाँ पर आप कह लो कि थोड़ी सी हार्ड सी, थोड़ी सी हैवी सी फ्रेगरेंस आ जाती है, तो वो सर्दियों में यूज़ करने के लिए होता है। जैसे कि ऊद हो गया, टबैको हो गया, और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि और जैसे कि लेदर वगैरह के नोट्स ये जो हो गए, तो ये सर्दियों के लिए बने हुए होते हैं, तो इसलिए मैं नहीं खरीद रहा था। लेकिन ये अभी न्यूली लॉन्च हुआ है बियर्डो का, और बियर्डो के उस तरह के और विलन के परफ्यूम्स मैं खरीदने से थोड़ा सा हिचकिचाता रहता हूँ क्योंकि मुझे डर लगता है कि इनके परफ्यूम्स कैसे रहेंगे। और <laughs> ये अभी मैंने सिर्फ टबैको के नोट के लिए ही ख़रीदा है, और टबैको के और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो मैं ख़रीद नहीं रहा था, जैसे कि रसासी का एक शूरा है दो हज़ार की रेंज में, एक तीन हज़ार पैंतीस सौ की रेंज में शायद हवस है उसका नाम, वो भी टबैको नोट के साथ में ही है दोनों परफ्यूम्स। फिर एक बेलाविटा ऑर्गेनिक का पाँच सौ के अंडर है, वो मैं सर्दियों के आसपास खरीदूंगा, उसका रिव्यू चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट्स में आप बता सकते हो। और एक टबैको ओरिजिनल है कुछ आठ सौ का करके, और ये मुझे मिला है कुछ six hundred and ninety six rupees में, और सौ एम एल की इसकी पैकेजिंग है। और मैंने सोचा फर्स्ट इंप्रेशन ही दूंगा इसका वीडियो में, तो मैंने इसलिए इसको आ, आ, जो कह लो कि अनबॉक्स और अनपैकेज भी नहीं किया है। मेरे मुझे ये आ, ऐसी पैकेजिंग में आया है, और क्या कहते हैं अमेज़ॉन ने सिर्फ ऐसे कार्टन बॉक्स में मुझे सिर्फ यही था, और मुझे जो है वो चाहिए था जो बबल रैप है वो चाहिए था, क्योंकि मैं मुझे थोड़ा सा स्ट्रेस रिलीव करना था अपना, लेकिन अमेज़ॉन वालों ने इसमें सिर्फ यही डिब्बा डाला हुआ था। एनीवे, तो ऐसे कुछ बॉक्स में ये आता है, और जब आप इसको हाथ में लेते हो बॉटल को तो काफ़ी हैवी आपको ये महसूस होती है। और एक बार मैं ज़रा इसका रैपर हटा दूं तो आपको मैं बॉटल वगैरह पैकेजिंग वगैरह सारा कुछ दिखा देता हूं। तो ऐसी कुछ पैकेजिंग है इसकी, और ब्लैक जो है वो ब्लैक ग्रेइश सा जो है टोन दी हुई है उन्होंने, और बियर्डो लिखा हुआ है, विस्की स्मोक लिखा हुआ है, सौ एम एल की इसकी पैकेजिंग है। और ये मुझे मिला कुछ सिक्स नाइन्टी सिक्स रुपीज़ में। यहाँ पर बारह सौ रुपये की प्राइसिंग जो है वो लिखी हुई है, पता नहीं फोकस होगा या नहीं, तो <laughs> कुछ ऐसा सीन है इसका। और बॉटल को ओपन करते हुए बाद में इसमें जो है वो सीधे बॉटल ही है, और अंदर से कुछ ऐसा है, एक छोटा सा कार्टन बॉक्स और है, और ऐसी कुछ इसकी बॉटल दिखती है, आप देख सकते हो। सामने की ओर बड़ा सा और इसका स्टिकर लगा हुआ है, और पीछे से ऐसा है। और <laughs> इसकी लुक भी वैसे देखा जाए तो विस्की की तरह ही इसका कलर टोन जो है वो दी हुई है। और इसका जो ढक्कन है, अरे इतना ख़ास नहीं है, ठीक ठाक है, थोड़ा सा हैवी है ये और लेकिन अच्छा है। और इसका स्प्रेयर जो है वो कुछ ऐसा दिखता है और इसका स्प्रेयर टेस्ट कर लेते हैं। और मैं आपको पहले ही बता दूं, अगर <laughs> मैं छींकने लगूं तो मेरा नाक है सुपर सेंसिटिव, और अगर मैं छींकने लगूं वीडियो में तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट्स में लिखना गॉड ब्लेस you. और अभी स्टार्ट करते हैं। और ये मैंने थोड़ा सा <laughs> प्रोफेशनल दिखने के लिए पेपर स्ट्राइप्स वगैरह भी काट लिए हैं और इसका स्प्रे टेस्ट करते हैं। और और जब आप इसको स्प्रे करते हो तो सबसे पहले आपको अल्कोहलिक सी वाइब आती है, और वो अल्कोहल जो है वो विस्की वाला तो नहीं है, वो अल्कोहल है जो परफ्यूम्स में <laughs> यूज़ होता है। थोड़े से और मैं जो इसके स्प्रेज लगा के देख लेता हूँ। स्प्रे इसका ठीक ठाक है, बहुत अच्छा है, मिस्ट अच्छी निकल रही है उससे। थोड़ा सा ड्राई होने देते हैं। और इसके जो टॉप नोट्स हैं वो टबैकू और विस्की है, और विस्की की स्मेल मुझे थोड़ी थोड़ी आ रही है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, लेकिन टबैको की जो नोट है वो मुझे कहीं से भी नहीं मिल रही है। हाथ पे भी मैं लगा के देख लेता हूँ, विस्की की आ रही है। और इसके जो मिडल नोट है वो कंपनी क्लेम करती है कि वनीला है, सिनेमन है और कोरिएंडर है। कोरिएंडर वही धनिए के बीज जो आप मम्मी के बनाए हुए पकौड़ों से बाहर निकाल कर फेंक देते हो, तो <laughs> वो भी इसमें डाला हुआ है। मैंने पहली बार सुना है धनिए के बीज किसी परफ्यूम में। और विस्की की स्मेल तो इसमें डेफिनेटली है, लेकिन टबैको की ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे अभी तक नहीं मिली है। और इसका जो बेस नोट है वो कंपनी क्लेम करती है कि ऊद है, सैंडलवुड है और लेदर और पचोली है। पचोली की स्मेल की मुझे बिल्कुल पहचान नहीं है और अभी मैं सिर्फ विस्की नोट जो है वो ही पकड़ पाया हूँ। और इसको थोड़ा सा ड्राई डाउन होने देते हैं, फिर देखते हैं कि इसके जो नोट्स हैं वो कैसे निखर कर आते हैं। और बियर्डो का यही सीन रहता है, मुझे इसीलिए मैं डरता रहता हूँ इनके परफ्यूम्स खरीदने के लिए। वनीला की इसमें स्मेल आ रही है थोड़ी थोड़ी, और सिनेमन की जो है वो बिल्कुल भी स्मेल नहीं आ रही है। कोरिएंडर की थोड़ी थोड़ी आ रही है, वनीला की आ रही है और विस्की की आ रही है। थोड़ा सा ड्राई डाउन और होने देते हैं, देखते हैं कि इसके बेस नोट है जो वो कैसे निकल कर आते हैं।
I don't know यार, इसमें कुछ <laughs> सिर्फ विस्की की स्मेल आ रही है और आप इसको कह नहीं सकते कि एक हार्ड परफ्यूम है। और माइल्ड सी नोट है इसमें विस्की की। टोबैको की अभी तक मुझे नहीं मिली है, वेनिला की थोड़ी सी है, थोड़ी सी कोरिएंडर की है। अभी इसमें लेदर की स्मेल भी थोड़ी थोड़ी आने लगी है और बेस नोट की ओर बढ़ रहा है अभी ये मेरे ख्याल से। और इसमें लेदर की स्मेल भी थोड़ी थोड़ी आ रही है। और ऊद नहीं मिला मुझे इसमें, सैंडलवुड भी नहीं मिल रहा है अभी। और विस्की का नोट भी मिल रहा है, वेनिला और कोरिएंडर का भी मिल रहा है। और <laughs> अभी ये इनिशियल इंप्रेशंस ही हैं। और बॉटल हाथ में पकड़ने के लिए काफ़ी हैवी है। इसका कलर टोन जो है वो मुझे बहुत खूबसूरत लगा, Packaging भी बहुत बढ़िया है और स्प्रेयर भी ठीक ठाक है और सब कुछ ठीक है इस परफ्यूम का जिस बजट में ये आता है। लेकिन इसकी परफॉर्मेंस वगैरह जो है वो टेस्ट करूँगा मैं, और इसका फुल रिव्यू जो है वो मैं एक हफ्ते के बाद, दस दिन के बाद, आप जब बोलो तब उतने टाइम के बाद कर दूंगा। ऑब्वियसली यूज़ तो करना पड़ेगा ही मुझे अच्छे से, और उसके बाद ही जो है वो मैं इसको फुल रिव्यू इसका दूंगा। और ये ई डी पी वर्जन है इसका, और इसकी लॉन्जेविटी जो है वो ऑब्वियसली मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ काफ़ी, क्योंकि ई डी पी वर्जन जो है वो सबसे ज़्यादा बिकता है और सबसे ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है। तो देखते हैं कि ये जो परफ्यूम है वो कैसा निकलता है, और एक हफ्ते के बाद, दस दिन के बाद मैं आपको इसका फुल रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि बियर्डो का जो विस्की और स्मोक है वो कैसा है। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो को शेयर करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा। और तो कुछ नहीं है, हम अगर आप टेक वीडियोस में भी जो है वो इंटरेस्टेड है तो मेरा टेक चैनल भी है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। और बस यही है आज की वीडियो में, और इसका फुल रिव्यू मैं जल्दी दूंगा आपको, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। चंगा, फिर मिलते हैं अगली वीडियो च। विस्की।